प्रत्वी को कौन गुमाएगा? किस से गुम रही प्रत्वी? लौचिक दो कुछ, कहां से गुम रही प्रत्वी? किस के कारण से गुम रही? कौन गुमाने वाला है? मुझ बताओ तो, हवा गुमा रही है? कौन गुमा रहा है? हवा का गूम रहा है तो फिर हवा तो हमेशा अपनी डायरेक्शन बदलती रहती है कभी पूरब सेवा चलती, कभी उत्तर सेवा चलती तो कभी प्रत्वी इधर गूमेगी, कभी उधर गूमनी चाहिए क्या गूमता है? कौन गूमाता है? अगर कोई प्रत्वी को और जिसकी भी स्पीड बताई जाती है लाखों किलोमीटर में वो इसकी जो है स्पीड से घूम रही है इतनी स्पीड से अगर कोई चीज घूमेगी तो उसके आस्रत रहने वाला जो जल होगा समद्र होगा उनका पानी कहा जाएगा संतिश रोमनिया चारी गुरुवश्री विद्या सागय जी महराच की चे अरहम योग प्रणैता पुच्छ गुरुवश्री प्रणम में सागय जी महराच की चे उन अरहम नमा अरहम ध्यान योग 16 कारण भावना ध्यान की श्रंकला में आप सभी का स्वागत है ध्यान की इसी श्रंकला में आगे बढ़ते हैं आज आठवी भावना सादू समाधी भावना की योड जो श्रमन अन्त समय तक धरम ध्यान में स्थित रहकर आत्म अनुभव का रस्पान करते हैं मन्वचन का इसे उपयोग को स्थिर रखते हैं सहधर्मी साधकों को विश्म परिस्तिती में संबल देते हैं एसे साधू, वस्तुत, साधू, समाधी, भावना को प्रतिपल धारन करते हैं तो चलिए आज का ध्यान पंच मुद्रा की तीसरी मुद्रा आचारे मुद्रा के साथ प्रारंब करते हैं सीधे बेच्चाईए आखे बंद, कमर सीधी, गर्दन सीधी तीसरी मुद्रा, आचारे मुद्रा, ग्यान मुद्रा के साथ अपने दोनों हाथों को बना कर हतेलियों को अपने कंदे के पास तक ले जाकर कंदे पीछे की और कीच्चते हुए, सीना बाहर की और निकालते हुए, हतेलियां उपर बाकी की तीनों उंगलियां मिली हुई और मैसूस करेंगे आचारे परमिष्ठी का आसिरवाद हमें पूर रूप से प्राप्त हो रहा है इसी मंतर के साथ ओम अरहम्नमाः ओम अरहम्नमाः ओम अरहम्नमाः ओम अरहम्नमाः तारतना मुद्रा में भावनाव में आठमी भावना है साधू समाधी भावना आईए इस भावना का भी हम आनन्द लेते हैं इसकी भावना करते हैं जिसके चित विशुद्धी रहती क्लेश रहित जीवन जीता धर्म ध्यान आउशुक्ल ध्यान से आतम अनुभव रस पीता आतम में ये भाव निराले विरले जन में हैं मिलते साधु समाधी भाव नावाले मुनियों के मन मुख खिलते मनो योग अवचन योग से काय योग से सहित हुआ तीनों योग सहित स्रमनों का सावधान उपयोग हुआ योग और उपयोग बने जब निश्चल एक लक्ष संधान ऐसा साधु सतत भारह साधु समाधी भाव नाजान किसी साधु के लिए कभी भी नहीं सोचता वक्रशदोस नहीं कभी भी अप्रिय बोले वचन काय से म्रदु निरदोस छोटे बड़े सभी सहदर्मी सब के सुख की चाह करे उस साधक के रिदय कमल में साधु समाधी सुभाव भरे स्वयम दुखी जो हो जाता है देख दूसरों का अपमान और देखना चाहे नित जो निजपर का हित कर सम्मान आत्म रूप में रुची रखता है करा रहा रुची आतम में साधु समाधी भावना उसके प्रतपल पलती आतम में अंत समय में मरण समाधी धार रहा उत्साहित हो छपक मोह छे करने वाला देख रहा उसका भी हो जो उनकी परिचरिया में नित तत पर हो उपयोग लगा साधु समाधी भावना धारक तीर्थंकर पद बंध पगा सृत को पड़ पड़ तप को तप कर जो तप सृत में निष्ठावान वह साधक आराधक माना दशधर्मों का निष्चय जान जो स्रद्धा से निज आतम को आराधन में द्रण करता साधु समाधी भावना उर में रात दिवस साधक धरता मन चंचल है जिस साधक का विचलित होता रहता जो निजमती बल से म्रदु वचनों से उसको संबल देता जो मानो पवन वेग से दीपक बचा रहा देकर कर ओट साधु समाधी भावना भाता देकर के आवश्यक चोट सब का चित रहे अपने में जो विचार ता रखे विचार यह मानुष्टन अस्थिर सब का आपस की सब कलह सुधार अपने व्रत का ध्यान धार कर निजहित का जो करे विचार साधु समाधी भावना उसको कर देती है भव से पार सधा रखे शुव भाव रदय में जो प्रमाद से मोक्त सदा चित ध्यान में तरपती आत्म में परत्रश्णा से मोक्त सदा वह साधु ही नित समाधी की रहे भावना में तल्लीन जग में रह कर मोक्त रहा है वह ही है जग में परवीन ओ मुरी मरहम साधु समाधी भावना ममास्तु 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 ओम्री मरहम सादू समाधी भावना ममास्तू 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 ओमरी मरहम सादू समाधी भावना ममास्तू ओमर्भभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभ अपनी हदेलियां किसकर आखों पर रखेंगे ओम अरहम परम शांति ही ओम अरहम परम शांति ही ओम अरहम परम शांति ही क्या आपको भी कभी-कभी ऐसा लगता है कि आपके अंदर स्थेता और एकागरता की कमी है हम अपना लक्षे निधारित नहीं कर पा रहे या फिल लक्ष प्राप्ट करने के लिए सही मायप पर नहीं चल पा रहे तो परिशान ना हो इसका समाधान आपको सेर्फ दस दिनों में मिल सकता है वो भी गर बैठे अपनी सुगधा अनुसार ओनलाइन ग्रुप से जुड़े सत कुरुने देशन में धरम का लाब ले अगर आपके लिए अपने घर में रहते हुए ही धरम ध्यान करने का साधन मिलना है तो भी आपको महराज ब्यापार पूरा बन तो नहीं हो सकता दस दिन के लिए दुकान पर जाना पड़ता है दोपेर के टाइम की छूट दे दो सब कुछ बहाने बाजियां हमारे सामने आ रही है जब तक हमारे मन में इतना भी भाव नहीं आएगा कि अगर लॉक डाउन में हम महीनों महीनों ब्यापार बंद करके भी जीवित रह सकते हैं तो एक बार धरम के लिए दस दिन के लिए तो अपना भ्यापार थोड़ा सा कम करके भी जीवित रह सकते हो लेकिन आदमी परासरत हो करके सब कर सकता है स्वासरत कभी कुछ नहीं करता परासरत हो करके भूका रह लेगा प्यासा रह लेगा सब तरीके के कश्ट सेलेगा अगर मम्मी पापा कहीं 10 दिन के लिए 15 दिन के लिए बॉंबे और दिली के होस्पीटलों में भरती होंगे तो 10-15 पंदरे दिन के लिए भी वहाँ पर रहना हो जाएगा लिकिन स्वासरत रह करके धरम करने के भाव बनाना हर किशी के बसकी बात नहींगे ये भाव तभी बनते हैं जब हमारे अंदर थोड़ी सी मोह की कमी आए और ये भाव आपके अंदर बनें आपके अंदर मोह की कमी आए इसलिए हर तरीके का आपके सामने प्रावधान है ओल लाइन भी ये सिविर चलेगा और ओफ लाइन भी चलेगा online उन लोगों के लिए जो दूर दराज में हैं आ नहीं सकते हैं अपनी मजबूरियों के कारण से वो अपने धर पर धरम ध्यान करना चाहते हैं और उन लोगों के लिए भी online सुभे के होने वाले ध्यान प्रवचन बीच में अनेक तरह के दिये जाने वाले quiz अनेक तरह की task उनके लिए दी जाती है जिसके माध्यम से हुए दिन भर English करते हैं अपने आपको English कर सकते हैं और जिस तरह से पहले कोरोना के समय में अनेक लोगों ने घर में बैठकर के स्वय धर्म श्विर का आनन्द लिया था ऐसे ही online भी बहुत सारे लोग अपने अपने घरों में रहकर के भी धर्म कर पाएंगे अपने मन के अंदर ये विचार लाओ के दस दिन के लिए हमें सैयम भाव में आना है दस दिन के लिए हमें केवल धोती और दुपट्टा यही बस्त्र पहनना है दस दिन के लिए हमें मोबाइल का त्याक करना है दस दिन के लिए हमें एक ब्रह्मचारी बनकर के जीवन जीना है फिर देखते हैं उसके बाद में जो होगा तो देखा जाएगा अपनी जिंदिकी के दस दिन तो ऐसे निकालो जो गोल्डन टैंग डेश कहला है अगर आप अरहम ध्यान योग के विशिष्ट प्रकार के ध्यान करना चाहते हैं तो अरहम ध्यान योग के फेस्बॉक पेच और यूट्यूब चैनल से आज ही जुड़ें पेच को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और प्रत्येक अपलोड की जानकारी प्राप्त करें उनि अरहम नमा प्रत्वी को कौण गमाएगा किससे गुंभ रही प्रत्वी लॉचिक क कहा से गुमभ माने वाला हैं मुझ बताओ हवाघो माँ रहिए समय कौन गुमारा है हवाकर नैं तो फिर अपनी डार्रेक्शन बदल्टी रहती है कभी पुराव सेवा चलती कभी उत्तर सेवा चलती तो कभी प्रत्वी तरह गुमके कभी उधर गोमनी hugs क्या गूमता है और कॉन गुमाता है अगर को प्रत्वी को और जिसकी भी स्पीड बताई जाती है लाखों किलो मीटर में वो इसकी जो है स्पीड से घूम रही है इतनी स्पीड से अगर कोई चीज घूमेगी तो उसके आस्रत रहने वाला जो जल होगा समद्र होगा उनका पानी कहां जाएगा